इस वीडियो में मैं आपको ये बेहद Unique और खूबसूरत neck design बना के दिखाने वाली हूँ। अगर आपने इस वीडियो को एक बार पूरे ध्यान से देख लिया तो समझो आपको ये neck design बनाना आ गया। तो सबसे पहले मैंने पेपर पेस्टिंग का पीस लिया है और इसको इस तरह से डबल फोल्ड कर लिया है। नेक की मार्किंग मैंने पहले ही कर रखी है। इस नेक की चौड़ाई हमने तीन इंच रखी है। सेम इसी तरह से तीन इंच का निशान हम नीचे की साइड भी लगा देंगे और फिर इन निशान को मिला के सीधी लाइन ड्रॉ कर देंगे। उसके बाद हम अपने नेक को राउंड शेप दे देंगे और नेक के बाहर से डेढ़ इंच का मार्जिन रखते हुए एक नेक और ड्रॉ कर देंगे। तो जो अंदर वाला नेक है उसकी लेंथ मैंने साढ़े सात इंच रखी है। अब हम इस नेक के बाहर की साइड से थोड़ा सा मार्जिन एक्स्ट्रा रखते हुए कट कर देंगे राउंड शेप में इस तरह से। अब हम यहाँ से कट कर देंगे इस नेक को और फिर हम अंदर की साइड से कट कर देंगे। तो इस तरह से हमारे ये दो नेक बन के तैयार हो जाएंगे। इस तरह से ये दो नेक बन के तैयार हो गए हैं। अब हमने न्यूज़पेपर का पीस लेना है और इसे भी डबल फोल्ड करके जो हमारा अंदर वाला नेक है, ये जो हमारा छोटे वाला नेक है, इसे बराबर रखना है बिल्कुल इस तरह से। सेंटर का निशान बिल्कुल न्यूज़पेपर के सेंटर से मिलाते हुए इस तरह से। और अगर आपके पास बुकरम है तो आप अंदर की साइड से और बाहर की साइड से मार्किंग कर ले, लेकिन मेरे पास पेस्टिंग है तो मैंने इस पर चिपका लिया है। अब हमने इसके नेक के अंदर की साइड कोई एक्स्ट्रा मार्जिन नहीं रखना है, सेम यही शेप पे हमने कट करना है, लेकिन बाहर की साइड हमने करीब एक पैर का मार्जिन रखना है। आप देख सकते हैं इतना मार्जिन हमने एक्स्ट्रा रखना है और यहाँ से कट कर देना है। सेम इसी शेप में बराबर मार्जिन रखते हुए कट कर देना है इस तरह से। इस तरह से मैंने कट कर दिया है। अब हम पेस्टिंग को हटा देंगे और ये न्यूज़पेपर वाले नेक का यूज़ हम अपने नेक बनाने में करेंगे। अब हमारे पास जो ये बाहर वाला नेक है, बड़े वाला नेक, इसको हमने कुर्ती पर स्टिच करना है। तो उसके लिए मैंने इसे एक्स्ट्रा कपड़े पर पेस्ट कर लिया है और करीब आधा इंच मार्जिन एक्स्ट्रा लेते हुए कपड़े का बाहर की साइड से कट कर लिया है। और अब हम इस कपड़े को इस तरह से फोल्ड कर देंगे और इस पर सिलाई लगा देंगे। इस पूरे नेक पर हम ये कपड़ा फोल्ड करते हुए सिलाई लगा देंगे इस तरह से। ये देखिए, उसके बाद हमने इसे कुर्ती पर स्टिच कर लिया है और जो अंदर का एक्स्ट्रा कपड़ा था उसे मैंने कट कर लिया है, बिल्कुल ज़रा ज़रा सा मार्जिन रखते हुए। आप देख सकते हैं यहाँ से मैंने एक्स्ट्रा सारा कपड़ा कट कर दिया है। अब हम इस नेक को अंदर की साइड फोल्ड कर देंगे इस तरह से। अब आप इस पर या तो सिलाई लगा सकते हैं मोटे बखिए वाली, और वो सिलाई आपको तुरपाई करने के बाद हटा देनी है, या फिर आप इसे प्रेस से अच्छे से सेट कर सकते हैं। मैंने इसे प्रेस से सेट कर लिया है अच्छे से और अंदर की साइड बाद में मैं तुरपाई कर दूंगी।
अब हमने अपनी दो Dori बनाई है, दो कलर की, एक रेड और एक गोल्डन। रेड वाली Dori है वो मैंने थोड़ी बारीक Dori बनाई है, अंदर से बिल्कुल भरी हुई कपड़े से, और जो गोल्डन वाली Dori है वो मैंने थोड़ी चौड़ी Dori बनाई है और इसमें मैंने अंदर से खाली रखा है, एक्स्ट्रा कपड़ा नहीं रख रखा है मैंने इसके अंदर। उसके बाद हमने इनको कट कर लिया है। जो गोल्डन वाले पीस है वो दो दो इंच के पीस है और जो रेड वाले है वो तीन इंच के पीस है। अब हम इस पर ये loops, जो गोल्डन वाली Dori है इसके loops बनाएंगे। उसके लिए जो ये सिलाई वाला हिस्सा है उसको अंदर की साइड रखना है आपको Dori का, इस तरह से फोल्ड करना है Dori को और इसका लूप बनाना है। मैं इसमें Dori अटैच करने के दो तरीके बताऊंगी। पहला तो ये है कि आप इस Dori को साथ के साथ इसके अंदर डाल लें, इस तरह से, इस तरह से बिल्कुल बीचों बीच डाल लें और इसे नेक के साथ अटैच करें इस तरह से, इस तरह से डाल सकते हैं। loops को आपको ज़्यादा बड़ा नहीं रखना है, बस इतना रखना है कि आपकी Dori इसमें आ जाए। और उसके बाद आपको यहाँ किनारे पे से सिलाई लगा देनी है। दूसरा तरीका ये है कि मैंने इस पे करीब एक इंच से ज़्यादा मार्जिन पर, गैप पर निशान लगा लिए नेक पे, और उसके बाद हमने लूप को इस तरह से फोल्ड करना है, इस तरह से फोल्ड करना है और इस नेक पे स्टिच कर देना है। ऊपर से करीब हमने आधा इंच मार्जिन छोड़ते हुए तब हमने नीचे loops को अटैच करना है। मैं ये सेकंड वाला तरीका इसमें यूज़ कर रही हूँ। तो मैं करीब एक एक इंच के गैप पर ये loops लगा दूंगी। इनका जो लेंथ है loops की वो मैं ज़्यादा नहीं रखने वाली हूँ, बस Dori आ जाए इतना ही मैं रखने वाली हूँ। इस तरह से मैं ये सारे loops इस पे पूरे नेक पे लगा दूंगी। जो loops पे डो सिलाई वाला हिस्सा है वो आपको अंदर की साइड करना है फोल्ड करते टाइम। आप देख सकते हैं वीडियो में इस तरह से ये बन के तैयार हुए हैं और इसी तरह से हमने पूरा नेक तैयार कर लेना है। इस तरह से ये पूरा नेक बन के तैयार हो गया है। अब हमने इसके अंदर जो पीछे का मार्जिन है वो एक्स्ट्रा कट कर देना है loops वाला। अब हमने न्यूज़पेपर वाला पीस लेना है और उसे इस तरह से सेट करना है। जितना एक्स्ट्रा मार्जिन हमने लिया था वो हमने कपड़े के नीचे दबा देना है। जो हमने नेक कट करते टाइम एक्स्ट्रा मार्जिन लिया था न्यूज़पेपर पे वो हमने कपड़े के नीचे रख देना है और इस तरह से यहाँ से सिलाई लगा देनी है और पूरे नेक को स्टिच कर देना है। इसको बिल्कुल बराबर स्टिच करना है।
आप चाहें तो इससे पहले पिनअप भी कर सकते हैं, इस तरह से नेक को अच्छे से सेट करके, अच्छे से पिनअप करके फिर इस पर सिलाई लगाएं। इस तरह से मैंने पूरे नेक को स्टिच कर लिया है। अब हमने डोरी को लूप्स में डालना है। इस तरह से लूप्स को हल्का सा नीचे दबाएंगे और इसके अंदर हम डोरी को डाल देंगे। ये आसानी से डल जाएगी इस तरह से। इस तरह से मैं सारी डोरियाँ लूप्स के अंदर डाल लेती हूँ। ये देखिए मैंने इस तरह से डाल ली है और इनका लुक कुछ इस तरह से आया अभी। इसके बाद हमने इन्हें न्यूज़पेपर पर स्टिच करना है। तो जैसा कि आपको वीडियो में दिखाई दे रहा है, आपको इन डोरियों को बिल्कुल ऐसे ही सेट करते जाना है और इस पर सिलाई लगा देनी है। जहाँ आपकी एक लूप की डोरी ख़त्म होती है, आपको दूसरे लूप की डोरी वहीं से स्टार्ट कर देनी है। इस तरह से ये बिल्कुल आसानी से स्टिच हो जाएंगी। और फिर जो न्यूज़पेपर से बाहर की साइड जो भी डोरी का पीस है उसे आपने कट कर देना है। एक्स्ट्रा पीस को इस तरह से कट कर देना है। ये देखिए बिल्कुल इस तरह से सफाई के साथ कट कर देना है। अब हमने इसके लिए एक ओरेप पट्टी लिया है और ओरेप पट्टी को इस तरह से डबल करके और इसके बिल्कुल किनारे पे से सिलाई लगा दिया है। ये हमने ओरेप पट्टी ली है, तिरछी पट्टी ली है। अब हमने इस पे नेक की सीधी साइड इसको स्टिच करना है। इस तरह से रख के इसके बिल्कुल किनारे पे से सिलाई लगा देनी है यहाँ से। आपको ध्यान रखना है इसके लिए इस पट्टी को आपको ओरेब में कट करना है। ओरेब में कट मतलब तिरछी कपड़े की तिरछी पट्टी आपको लेनी है। इस तरह से हम इस पट्टी को घुमाते जाएंगे और पूरे नेक पे स्टिच कर देंगे। ये आसानी से स्टिच हो जाएगी। ये देखिए इस तरह से ये स्टिच हो गई है। अब हम इसको इस तरह से अंदर की साइड फोल्ड करेंगे और बिल्कुल किनारे पे सिलाई लगा देंगे। ये सिलाई हमारी ऊपर वाली पट्टी के ऊपर भी आनी चाहिए। हमने ऊपर वाली और नीचे वाली दोनों पट्टी को जोड़ना है, तो हम ये सिलाई लगा देंगे इसके ऊपर। इस तरह से फोल्ड करते जाएंगे हम बराबर इनको पूरे नेक पे, और ये आसानी से फोल्ड हो जाएगी। इसमें आपको कोई दिक्कत नहीं आने वाली है। इस तरह से फोल्ड हो गई है, आप देख सकते हैं। अब हम इस न्यूज़पेपर को हटा देंगे और इस तरह से हमारा neck design बन के तैयार है। ये देखिए इस तरह से आप बना सकते हैं नेक को। फ्रेंड्स, अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इसे लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और।